हम BSc का चैप्टर नंबर फाइव जो है The Open Window by H H Munro उसको डिस्कस करेंगे। इसकी जो समरी है और उसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं उसको हम जो है वो पढ़ेंगे। uh, तो सबसे पहले the open window के अंदर जो हमारे पास करेक्टर हैं वो कौन कौन से हैं और इसकी समरी क्या है उसको हम देखते हैं। तो सबसे पहले जो मिस्टर नटल है वो इसके अंदर हमारे पास करेक्टर है जो एक बूढ़ी उम्र का शख्स है और वो एक शहर में रहता है और वो जो शहर की शोर गुल वाली ज़िंदगी है उससे वो तंग था। डॉक्टरों ने उसे मशवरा दिया कि वो देहात की जो पुरसकून ज़िंदगी है उसमें जाकर कुछ दिनों के लिए आराम करे। अब उसकी जो सिस्टर होती है मिस्टर नटल की, वो उस देहात से काफ़ी देर पहले जो है वो आई होती है और वो कुछ लोगों को वहाँ पे जानती होती है और वो एक घर का वहाँ पे बताती है कि वो वहाँ पे चला जाए और वहाँ पर कुछ जाके, वहाँ पे जाके जो है वो कुछ दिन के लिए आराम कर ले। तो वो उसको एड्रेस देती है। तो वो उसको मिसेस प्लेटन जो है वो उसका एड्रेस देती है उस देहात में। वो उस देहात में चला जाता है, लेकिन जो मिसेस प्लेटन होती है उसकी वाकफ़ नहीं होती। वो सिर्फ़ उसके नाम और एड्रेस से वाकिफ़ था। जो मिस्टर नटल होता है वो उसके नाम और एड्रेस से वाकिफ़ था उस देहात के अंदर। अलबत्ता जो उसकी बहन है वो कई साल पहले उसके गांव में रह कर गई थी। तो उसने मिस्टर नटल को गांव के लोगों के लिए कई जो ख़तूत थे वो दिए थे और उनमें से एक जो तारफ़ी ख़त था वो मिसेस जो स्प्लेटन होती है उसके नाम था। अब जो मिस्टर नटल होता है वो उस देहात के अंदर जाता है और उसको उसके घर को ढूंढता हुआ उसके घर चला जाता है। अब जो मिसेस स्प्लेटन होती है वो दूसरी मंजिल पे होती है और मिसेस मिस्टर नटल जो है वो उनके घर दाखिल होता है और मिसेस जो नटल मिस्टर नटल जो होता है वो मिसेस स्प्लेटन के घर दाखिल हो जाता है। अब मिसेस स्प्लेटन जो है उसकी एक भांजी है जिसका नाम वीरा है। वो उसको आगे से welcome कहती है, उसको खुश आमदीद कहती है। वीरा जो है वो इसकी उम्र तकरीबन पंद्रह साल है और एक पुरएतमाद लड़की है। वो गुफ्तगू के फ़न में बहुत ज़्यादा माहिर थी और मौका की मुनासबत से वो हर सूरत हाल का अंदाज़ा लगा लेती थी और उसके मुताबिक जो है वो कोई ना कोई बात गढ़ लेती थी, कोई ना कोई बात जो है वो बना लेती थी अपने पास से। गुफ्तगू के दौरान उसने मिस्टर नटल को बताया कि उसकी खाला जो है वो बहुत ही जो है वो मज़लूम औरत है और उसका खावंद और दो भाई तीन साल पहले जो है वो इस घर के से गए थे शिकार करने के लिए और वो जो है उसकी खाला को ये वहम है कि वो किसी ना किसी दिन कमरे की जो खुली हुई खिड़की है उसे वापस घर आ जाएंगे। यानी वो जब गए थे तो वो आज तक तीन साल हो गए हैं, वो अभी तक घर वापस नहीं आए, तो इस वजह से उसकी जो खाला है वो बहुत ही ज़्यादा परेशान है।
अभी वीराने में ये बात ख़त्म ही हुई थी कि उसकी खाला जो है वो ऊपर से आ जाती है, यानी मिसेस जो स्प्लैटन है वो कमरे में दाखिल हो जाती है। मिस्टर नटल से देर के आने इसकी जो है वो माजरत करती है मिस्टर नटल से, और बातों बातों में उसको बताती है कि उसने कमरे की खिड़की इसलिए खुली छोड़ी है ताकि उसके खावंद और भाई जो है वो सुबह शिकार के लिए गए हैं और वो वापस आने वाले हैं। तो मिस्टर नटल जो है वो पहले ही जो है वो साहब का जो है वो मालिक है, वो ज़हनी दबाव का शिकार है, इसी वजह से उसने डॉक्टरों को देहात में जाने के लिए कहा है ताकि वो फ्रेश होके आए। तो उसे वीरा उसकी चाची को कहानी में वाज़ेह तौर पर तज़ाद नज़र आया, यानी एक कन्फ्लिक्ट जो होता है वो नज़र आया कि वीरा जो है वो कोई और बात कर रही है कि उसके जो ख़ावंद और दो भाई हैं वो तीन साल पहले गए थे और अभी तक नहीं आए, और इसकी जो खाला है वो ये कह रही है कि वो सुबह के गए हुए हैं और आने वाले हैं। तो एक वाज़ेह तज़ाद जो था वो नज़र आया। अभी वो सदमे से बहाल नहीं हुआ था कि उसने देखा कि खिड़की के सामने वाले जो जगह होती है, लान होता है, वहाँ से तीन शख्स हैं और उनके पास तीन बंदूकें हैं और उन्होंने बाजुओं में डाली हुई हैं, वो इस तरफ आ रहे हैं। वो कमरे में दाखिल हुए और जो मिस्टर नटल होता है वो कमरे का दरवाज़ा खोलता है और बाहर चला जाता है। और मिस्टर स्प्लैटन ने आते ही पूछा कि ये आदमी कौन था, तो उसकी जो बीवी होती है मिसेस स्प्लैटन, उसने जवाब दिया कि ये असाबी कमज़ोरी का असाबी मरीज़ है और ये शहर से जो है वो यहाँ पे आया है और उसने अपनी बीमारी के अलावा कोई बात जो है वो हमें नहीं बताई। मालूम होता है कि इसने कोई भूत देख लिया है या कोई ऐसी चीज़ देख ली है जिसकी बिना पर वो यहाँ से चला गया है। तो वीरा ने स्प्लैटन को बताया कि जब जब मिस्टर नटल चला जाता है तो वीरा स्प्लैटन को बताती है कि इस अजनबी शख्स को कुत्तों से बहुत खौफ आता था, क्योंकि मिसेस मिसेस स्प्लैटन बाद में आती हैं, पहले वीरा मिस्टर नटल से मुखातब होती है। तो अब आ, मिस्टर नटल चला गया है और वीरा और स्प्लैटन बात कर रही हैं आपस में कि ये अजनबी शख्स जो है वो कुत्तों से बहुत ज़्यादा डरता था और उसने बताया कि एक दफ़ा वो दरियाए गंगा के किनारे कुत्तों से गया और कुत्तों ने उसको घेर लिया और उसने सारी रात एक कब्र में गुजारी और कुत्ते जो थे वो कब्र के ऊपर भौंकते हुए भौंकते रहे, उस पर जो है वो शोर डालते रहे। तो वीरा ने कहानी जो थी वो फिर दोबारा से जो थी वो बना ली। तो इसी के साथ जो है ये इसकी शॉर्ट सी समरी थी जो हमने डिस्कस की। तो स्टूडेंट यहाँ पे जो हमने स्टोरी पढ़ी है मे बी आपको समझ ना आई हो। बेसिकली इसमें राइटर ये कहना चाह रहा है कि जो वीरा थी वो बेसिकली हम कह सकते हैं कि वो गपबाज थी, ठीक है, यानी वो गप्पें लगाने में बहुत ज़्यादा माहिर थी, वो बहुत ज़्यादा तेज़ थी, किसी को बात सुनाने में वो बहुत ज़्यादा तेज़ थी, ठीक है। तो ये बेसिकली कहानी का जो स्टोरी का एंड था वो ये था कि जो बेसिकली वीना थी वो बात बनाने में, बात गढ़ने में बहुत ही ज़्यादा तेज़ थी। तो इसके अंदर ये जो वीरा का करेक्टर है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें राइटर ये कह रहा है कि जो वीरा है ये बेसिकली एबनॉर्मल लड़की है, ठीक है। वो ख़ुद फरेबी का शिकार है, वो तसव्वुराती सोचो विचार और जो पुरकशिश ख्वाबों की दुनिया है उसमें वो रहती है। और वो ये कहता है कि बेसिकली उसके जो वालिदैन हैं वो है नहीं, क्योंकि वो अपने खाला के पास रहती है और उसे अपने वालिदैन की जो मोहब्बत है और रहनुमाई के बगैर ज़िंदगी जो है वो बसर करनी पड़ रही है। उसे तवज्जो और हमदर्दी की ज़रूरत है। उसकी जो खाला है उसकी माँ की जो अच्छी नेमुल बदल है वो नहीं हो सकती। जो एक मदर होती है वो उस सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है कि वो किस तरह से अपनी जो औलाद होती है उसकी परवरिश करती है। उसके बाद राइटर कहते हैं कि दूसरी तरफ ये भी है कि इसमें दूसरों की जो हमदर्दी है वो हासिल करने का रुझान जो है वो पैदा हो चुका है। वो अपनी खाला के खावंद और दो भाइयों की मौत का जिक्र नहायत ही मुअस्सर अंदाज़ में करती है और दूसरे को इम्प्रेस कर लेती है। नतीजा ये निकलता है कि जो मिस्टर नटल होता है वो इस कहानी से मुतासर होता है। उसकी जो खाला की जो ट्रेजडी होती है उसको जानकर उससे बहुत ज़्यादा उसको हमदर्दी हो जाती है। तो इस तरह इसके अंदर जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो ये पूछा जा सकता है कि जो करेक्टर स्केच है वीरा का वो इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो इम्पोर्टेंट है। और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट के जो romance at short notice was her speciality, के जो इसके अंदर जो मीरा वीरा का जो करेक्टर हमें बताया गया है कि वीरा जो है वो तख्लीक़ाती फ़ितरत की एक नौजवान जो लड़की है उसके बारे में जो है वो यहाँ पे शो किया गया कि कहानी जो है वो उसको फ़ौरन जो है वो गढ़ लेती है। ये इसका जो ख़ास एक वसफ़ है इसका वीरा का ना, कि कहानी को फ़ौरन ही जो है वो दूसरी से तीसरी यानी मोड़ लेना, जहाँ पे बात हो रही है वहाँ पे कोई अपना जो है वो कहानी जो है वो बना लेना। तो स्टूडेंट इस तरह से ये इसकी स्टोरी थी। इसके अंदर ये क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है, करेक्टर स्केच जो वीरा है जो है या राइटर्स के बारे में क्या कहना चाह रहा है, क्योंकि इसके अंदर जो है वो एक सस्पेंस जो है वो क्रिएट किया गया है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये लेक्चर की जो है वो समझ आए।